Hello everyone, now we are going to study about theta join. Theta join is a type of inner join. Theta join के अंदर हम डिफरेंट टेबल्स को, जिनको रिलेशंस भी कहा जाता है, इनकी रोज को आपस में ज्वाइन करते हैं। रोज मीन्स टपल्स। इनको हम लोग क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे। लेकिन ज्वाइन कब करेंगे? जब ये कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करें। अब कंडीशंस बनती कैसी है भी क्वेश्चन है। कंडीशंस बनती है कंपैरिजन ऑपरेटर की मदद से। अब कंपैरिजन ऑपरेटर कौन कौन से होते हैं? जैसे इक्वल का ऑपरेटर हो गया, लेस देन का हो गया, लेस देन इक्वल टू है, ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन इक्वल टू है। इन ऑपरेटर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर्स। तो क्या करना पड़ता है, कंपैरिजन ऑपरेटर्स का यूज करके कंडीशंस क्रिएट करना पड़ती है। एक कंडीशन सेटिस्फाई होती है तब हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंट टेबल्स की रोज को आपस में का ज्वाइन करते हैं। अब किस तरीके से देखते हैं, मान लीजिए टेबल नंबर 1 है, ये टेबल नंबर 2 है और ये टेबल नंबर 3 है। अब हमको मान लो यहाँ पे कंडीशन दी गई है, हमको परचेस करना है मोबाइल फ़ोन और हमको परचेस करना है लैपटॉप। लेकिन कंडीशन क्या है हमारे पास? हमारे पास कंडीशन ये है कि मोबाइल की जो प्राइस है वो लेस देन होना चाहिए लैपटॉप की प्राइस से। मोबाइल की प्राइस क्या होना चाहिए, लैपटॉप की प्राइस से कम होना चाहिए। अब इसके बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, इस कंडीशन को कंसिडर करके हमको theta join यहाँ पे लगाना पड़ेगा। किस तरीके से हम लोग देखते हैं, देखिए मोबाइल कौन सा है, जियो। इसकी प्राइस किस किस से कम है, HP से भी कम है, डेल से भी कम है और सोनी से भी कम है। तो हमारे इस टेबल के अंदर देखिए जहाँ पे हमको रिजल्ट मिला है किसके थ्रू, theta join के बाद। तो जियो मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप HP, जियो को डेल फ़ोन के साथ, जियो को सोनी के साथ, ये हमने यहाँ पे क्या कर दिया, रिलेशन बना दिया है। अब हम देखते हैं सैमसंग को। सैमसंग की प्राइस कितनी है, 25,000। ये किस किस से छोटी है? सैमसंग की प्राइस कम है यहाँ पे ओनली HP से और सोनी से। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, सैमसंग को HP से रिलेशन बना दिया है, सैमसंग को सोनी से रिलेशन बना दिया है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं नोकिया को। नोकिया की प्राइस कितनी दी गई है, 40,000। और नोकिया की प्राइस किससे कम है यदि हम देखें तो ओनली सोनी से कम है। तो हम नोकिया का हम रिलेशन किससे दे दिया यहाँ पे, सोनी से दे दिया है। तो इसे कहा जाता है theta join. अभी हमने कौन सा कंडीशन ली थी कि मोबाइल की प्राइस लेस देन होना चाहिए लैपटॉप से। अगर मान लो कंडीशन हमारी इस तरीके से होती है कि मोबाइल की प्राइस ग्रेटर देन होना चाहिए लैपटॉप से, तब हमारा रिजल्टिंग टेबल कुछ और बनता। या मोबाइल और लैपटॉप के प्राइस इक्वल होना चाहिए तब हमारा रिजल्टिंग टेबल कुछ और बनता। या फिर लेस और इक्वल टू होना चाहिए मोबाइल के प्राइस लैपटॉप से, तब भी हमारा टेबल कुछ और बनता। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, theta join को यूज़ करते हैं।
अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टडी करेंगे नेचुरल ज्वाइन के बारे में। यदि कोई भी डाउट आपकी तरफ से हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, मैं उस डाउट को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you so much.